अरे वाह, इस टेडी ने कितना सुंदर पगड़ी पहना हुआ है। ओ तो सौम्या मैम आज हमें पगड़ी बनाना सिखाएँगी। I love my India.
Hello friends, हम लोग आज एक तिरंगे से पगड़ी बनाना सीखेंगे। इसके लिए हमको वाइट पेपर चाहिए, ऑरेंज पेपर चाहिए और वाइट और ग्रीन पेपर चाहिए। आप क्या कर सकते हैं कि ऐसा ए फोर साइज़ का दो पेपर भी ले सकते हैं, या फिर आप चार्ट पेपर को को भी जैसे लंबे में कटिंग कर सकते हैं। जैसे मैंने तीन इंच का लिया था, तीन सेंटीमीटर का, तीन इंच का, और उसके बाद में उसको एक एक इंच का हम दो दो पट्टी जोड़ेंगे और हम उसको दो दोहरा, ये हमारा सफ़ेद ऑरेंज पट्टी है, दो हमने काटा है, दो हमारी ग्रीन पट्टी है और हमने थोड़ी सी और भी ऑरेंज और ग्रीन काटी हुई है। अब चलिए हम इसको फटाफट जोड़ना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हमें क्या करेंगे, इसको हम चारों तरफ से पहले पट्टी को जोड़ लेंगे और फिर इसको सूखने के लिए रख देंगे। जब ये सूख जाए अच्छे से, उसके बाद क्या करेंगे, अब हम किनारे से एक तरफ से हम इसमें ऑरेंज पट्टी लगाना शुरू करेंगे। तो ऑरेंज पट्टी एक पट्टी लगाएंगे पहले, फिर हम उसके पीछे दूसरी, जब वो अच्छे से चिपक जाए तो उसके उसी के ऊपर से हम दूसरी पट्टी लगाएंगे। उसके पश्चात अब हम क्या करेंगे, अब इसके नीचे जो स्पेस बचा है तीसरी पट्टी में लगाएंगे। अब इसके साथ ही सब हम क्या करेंगे कि ऑरेंज पेपर, ग्रीन पेपर और हमको वाइट पेपर चाहिए, तो हम ऑरेंज पेपर को फोल्ड करते करते अब हमको आगे पीछे मोड़ना है। तो इसके लिए पहले हम ऐसे ही सिंपल पहले मोड़ रहे हैं ताकि इसमें एक धारी बन जाए, उसके उससे हमारा क्या रहेगा, एकदम एग्जैक्ट सही जो होगा वो अच्छे से मोड़ेगा, आगे पीछे मोड़ना है हमको। तो हम पहले ये ऑरेंज पेपर मोड़ रहे हैं आगे पीछे आगे पीछे करके, इससे से हम इसका कलगी बनाएंगे। तो ये हमारा ऑरेंज हो गया पेपर लगभग कंप्लीट। अब ऐसे ही हम इसको इसको खोल के देख लेंगे। सेम ऐसे ही हमारा ग्रीन और, और हमने वाइट भी बना लिया। अब हमको क्या करना है, इन तीनों पेपर को जोड़ना है। तो ग्लू लगाएंगे, ग्लू लगा करके अच्छे से और वाइट से जोड़ेंगे, दबा देंगे उसको अच्छे से जोड़ के। फिर इसके बाद में आप क्या करेंगे, तीसरा, अब हम वाइट वाले कॉर्नर पे भी इसमें ऐसे ही सेम ग्लू लगा करके ऑरेंज से जोड़ देंगे। तो ये हमारा केसरिया, सफ़ेद और हरा जुड़ गया। अब इसको जोड़ते हुए अब हम क्या करेंगे, इसको दबा देंगे और किनारे से इसको खोल देंगे। खोल देने के बाद अब हम क्या करेंगे, चौकोर हमको टुकड़ा चाहिए एक कागज़ का, उसमें हम एक गोला बनाएंगे अशोक चक्र के लिए। इसके लिए हम क्या करेंगे, आधा सेंटीमीटर का नाप करके एक इंच का, एक सेंटीमीटर का हम त्रिज्या मतलब उसको परिधि काट लेंगे। फिर उसमें एक बिंदी बीच में करेंगे और उसके बाद इसको चार भागों में बांटते हुए, चार हमारा ये बन गया। फिर इसको बीच से आधा करते हुए प्रत्येक भाग में दो दो लाइन खींचेंगे। इससे हमारा जो अशोक चक्र है वो बिल्कुल सही बनेगा, एकदम एक्यूरेट बनेगा। ये सबसे अच्छा तरीका होता है अशोक चक्र बनाने का, इससे तीलियाँ इधर उधर नहीं होती हैं। तो अब हमारा अशोक चक्र भी रेडी हो गया, इसका हम आउटलाइनिंग कर दे रहे हैं।
आउटलाइनिंग भी कर दे रहे हैं। और इसके बाद में अब इसको हम फोल्ड करेंगे। फोल्ड करने के बाद में ऐसे ऊपर से हम इसको फोल्ड कर देंगे और इधर से हम इसको चिपका देंगे ग्लू से। हमारा पट्टी रेडी हो गया तो उसको हम ग्लू से चिपका देंगे। ये हो गया, चिपक गया। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, इसके बाद हम ये जो हमारा कलगी बनाए थे उसको हम पेस्ट करेंगे। तो पहले इसको सारा को समेटते हुए बीच में फिक्स करेंगे और फिर एक पोर्शन इधर से ऑरेंज और एक पोर्शन ग्रीन दोनों ही इसको चिपका देंगे। तो पहले क्या करेंगे, उसको बीच से भी हम थोड़ा थोड़ा ग्लू लगा चिपका दिए और हम इसका आखिरी छोर जो है उससे एक इधर ऑरेंज चिपका दिए और उधर से हम ग्रीन इसको भी ग्लू लगाकर अच्छे से चिपका देंगे। ये हमारा अब इसका कलगी रेडी हो गया है। अब हम क्या करेंगे फ्रंट में, अब हमारा ये आगे से देखने में एकदम पगड़ी जैसा लुक आ रहा है। इसके ऊपर अब हम क्या करेंगे, एक अशोक चक्र जो कट किए हुए उसको लगा देंगे। वो भी लग गया अब हमारा अशोक चक्र भी। अब हम यहाँ पे थोड़ा सा सजाने के लिए यहाँ पर नेवी blue sketch से आई लव माई इंडिया लिखेंगे। तो पहले मैं आई लिख रही हूँ, इसको थोड़ा मैं गाढ़ा कर दे रही हूँ डबल डबल करके। लव को भी मैंने इसको दोहरा दिया है और my India, I love my India. और इसके बाद हमारा ये पगड़ी कंप्लीट हो गया है। इसको हम आपको पहना के भी दिखा सकते हैं। देखिए मैंने इसको अपने टेडी को पहना के दिखाया हुआ है। इसे आप अपने बच्चे को भी पहना सकते हैं या स्कूल में टीचर्स पहन सकते हैं। ये बहुत आसान है कागज़ का बनाना। देखिए मैंने अपने स्टूडेंट्स को भी पहना के दिखाया हुआ है, बहुत प्यारे लग रहे हैं। Thank you so much.